Welcome back everyone. In this video we will discuss about the last topic polysaccharides. ये कार्बोहाइड्रेट्स का लास्ट है आपका कि ये पॉलीसेकेराइड्स अब हम क्या है कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स में पहुंच चुके हैं। अब पहले मोनोसेकेराइड्स आपने करा था, डाइसेकेराइड्स करा था, अब पॉलीसेकेराइड्स क्या होता है? पॉलीसेकेराइड्स क्या होता है, अगर मैं यहाँ पर आप, आपको ये बताऊँ पॉलीसेकेराइड्स आप कैसे लिखोगे। पॉलीसेकेराइड्स क्या होता है, अगर इसकी हम हाइड्रोलिसिस करते हैं, हाइड्रोलिसिस करते हैं तो अगर हमें वन या टू नहीं, इनफैक्ट हमें large number of, large number of monosaccharides अगर मिलते हैं, मोनोसेकेराइड अगर हमें मोनोसेकेराइड्स अगर मिलते हैं तो दैट मीन्स ये जो आपका कार्बोहाइड्रेट है that will be known as the polysaccharides. हमने उसे पॉलीसेकेराइड की कैटेगरी में रख दिया है। अब ये क्या होता है, मेनली आपके फूड स्टोरेजेस में पाए जाते हैं, मतलब फूड स्टोरेज की तरह एक्ट करते हैं ये पॉलीसेकेराइड्स। और अगेन वही है, ये बहुत सारे बहुत ज़्यादा ज़्यादा लार्ज आपके मोनोसेकेराइड्स हो गए जो कि आपस में ज्वाइन करके फिर आपका पॉलीसेकेराइड स्ट्रक्चर देंगे। तो अब इनमें भी तो लिंकेज होगी, अगेन वही जैसे हम पहले कर चुके हैं, इनकी भी जो लिंकेज होगी, जो दो जो आपके जो ये छोटे छोटे मोनोसेकेराइड्स हैं उनको अगर जो ज्वाइन कर रहा है वो लिंकेज कौन सी होगी आपकी, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। ग्लाइकोसिडिक लिंकेज ही ये होगी आपकी। Okay, this is your glycosidic linkage. अब हमें देखना है कि कौन-कौन से पॉलीसेकेराइड्स आपके होते हैं। जैसे कि फर्स्ट आपका इंपॉर्टेंट है आपका स्टार्च। स्टार्च भी है, सेल्यूलोज भी, और भी चीज़ें हैं, बट हम पहले स्टार्च की बात कर लेते हैं। अब स्टार्च में क्या होता है, स्टार्च आपके दो तरह के होता है, ठीक है। स्टार्च में आपका दो तरह की, दो तरह के इसके structures होते हैं स्टार्च के। एक होता है अमाइलोज, एक होता है आपका अमाइलोज, एक होता है आपका Amylopectin, अमाइलोपेक्टिन्स, पैक्टिन। अब ये जो अमाइलोज होता है ये आप यूँ कहें कि ये बहुत ज़्यादा मतलब बल्कि जैसे नहीं होते हैं, और ये जो आपके Amylopectin structures होते हैं ये कैसे होते हैं, बहुत ज़्यादा बल्कि ब्रांच्ड होते हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ लिखी गई है, स्टार्च जो है वो अमाइलोज, इसके दो आपके दो कैटेगरी है इसकी, या तो आपका अमाइलोज फॉर्म होती है या Amylopectin होती है, किसकी, स्टार्च की। अब यहाँ पे क्या है, मेन स्टोरेज पॉलीसेकेराइड्स होते हैं प्लांट्स के, ये हमने पहले ही करा है, ये कैसे एक्ट करते हैं, एज अ फूड स्टोरेज ये एक्ट करते हैं। It is a polymer of alpha D glucose. यहाँ पर क्या है, ये जो है ये आपका पॉलीमर अल्फा डी ग्लूकोज का है, हमेशा याद रखना। स्टार्च में जो भी बेशक लिंकेजेस आपकी डिफरेंट हो सकती है, बट जो ये मोनोसेकेराइड है, छोटे छोटे जो मोनोसेकेराइड है जिनको ज्वाइन करके आपका स्टार्च बनेगा, वो कौन से यूनिट है, अल्फा डी ग्लूकोज है।
नाउ अब हम आगे आते हैं स्टार्च के, क्योंकि दो कैटेगरीज होती है, अमाइलो एंड Amylopectin. नेम से ही लग रहा है ये छोटा है तो that means इनके स्ट्रक्चर क्या होते हैं, उतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होते। ऑन द अदर हैंड जो अमाइलोपेक्टिन्स होते हैं these are very branched होते हैं या फिर बिगर होते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो आपका अमाइलोस होता है it constitute 15 to 20% starch, यानी कि इसमें आपका 15 से 20% तक स्टार्च रहता है अमाइलोज में। देखो छोटा है तो नंबर भी आपका कम है। और जो Amylopectin होता है इसमें कॉन्स्टिट्यूट 80 टू फिफ्टी, 80 टू 85% ऑफ स्टार्च, यानी कि ज़्यादा स्टार्च इसमें, अ, कॉन्स्टिट्यूट होता है। नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट कि ये वाटर सॉल्यूबल होता है, इस तरह से याद रखो छोटे हैं तो वाटर सॉल्यूबल कंपोनेंट्स आएँगे। और ये वाले आपके क्या होते हैं, these are your water insoluble components, यानी कि अगर इसे वाटर में डालोगे तो ये आपके क्या होंगे, वाटर इनसॉल्यूबल ही रहेंगे। ओके, अब क्या आता है इसमें, जो अमाइलोज आती है इसमें ब्रांच्ड आती है, ब्रांच चेन आती है, इसमें लॉन्ग चेन्स आती है। अमाइलोज क्योंकि छोटे हैं इसमें लॉन्ग अनब्रांच्ड, इसमें लॉन्ग अनब्रांच्ड चेन आएगी, क्योंकि छः, अ, ये आपके क्या है, छोटे हैं तो इसमें, अ, लॉन्ग तो होगी, लंबी लंबी क्या होगी, क्या होगी इसमें लंबी लंबी, अ, अनब्रांच्ड चेन होगी, यानी कि ब्रांचिंग नहीं होगी बस। बट इसमें क्या होता है, इसमें मैसिव ब्रांचिंग होती है, इसमें ब्रांचिंग आपकी आती है क्योंकि Amylopectin है, कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है, तो इसमें जो आपके, अ, आपके ये मोनोसेक्राइड्स हो गए अल्फा डी ग्लूकोज, उनकी कहीं ना कहीं ब्रांचिंग भी आ रही होगी। ओके, और इसमें सब में जो आपका बेसिक यूनिट है, जो बेसिक मोनोसेक्राइड यूज हो रहा है वो कौन से है, अल्फा डी ग्लूकोज दोनों में हो रहा है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपकी लिंकेज हो रही है ये क्या होते हैं, अनब्रांच्ड सिर्फ लीनियर चेन्स बनाती है ये। ओके, ये लीनियर चेन्स ही बनाएगी, यानी कि आगे को ही चलती रहेगी, ब्रांचिंग इसमें नहीं होगी। तो सपोज एक ये अल्फा डी ग्लूकोज है, दूसरा अल्फा डी ग्लूकोज है, अल्फा डी ग्लूकोज, ऐसे ऐसे चलते ही जा रहे हैं। और इन दोनों में जो लिंकेज हो रही है ऑब्वियसली वो कौन सी होती है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होगी। बट ये जो लिंकेज पर्टिकुलरली है वो C one and C four glycosidic linkage होगी, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होगी। और जैसे ये भी है, ये भी 1 और 4 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, 1 4 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज रहेगी किसमें, अमाइलोज में। एंड Amylopectin में क्या रहेगा आपके, यहाँ पर Amylopectin में आपका, आपको पता है कि ब्रांचिंग भी है, एक तो इसमें लीनियर structures भी रहेंगे जो आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज को जोड़ के रखेंगे। अब ये जो आपके अल्फा डी ग्लूकोज के यूनिट्स है, एक पहले तो ये लीनियर बनेंगे, लीनियर मतलब इस तरह से चलते ही जा रहे हैं, और इनको जो जोड़ रही है बॉन्डिंग वो है C one and C four glycosidic linkage. But इसमें ब्रांचिंग भी है। सपोज हमने ब्रांचिंग क्या करी, एक आपका, एक ये जो आपका अल्फा डी ग्लूकोज है उसकी ब्रांचिंग आपने कर ली दूसरे अल्फा डी ग्लूकोज के साथ। ओके, यहाँ पे आपने ब्रांचिंग करी, यहाँ पे आपने ये नीचे ले आया, तो ये जो आपका बॉन्ड है यहाँ पे वो होगा C one and C six glycosidic bond, यानी कि जो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज अब जो ब्रांचिंग में है वो आपकी C one and C six है। यानी कि आप क्या लिखोगे, जो आपका ब्रांचिंग है, जो आपके ब्रांचिंग में यूज़ हो रही है ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, वो आपका C one and C six है। जो आपकी लीनियर ही ब्रांचिंग चले, जो आपकी लीनियर ही अरेंजमेंट्स चली है वो आपकी क्या होगी, वो आपकी C one and C four glycosidic linkage होगी। किसमें, लीनियर के केस में, लीनियर जो चेंज चली हुई है उसके केस में। तो आपको ये ध्यान रखना है अमाइलोस एंड Amylopectin के केस में। इसके जो structures है वो देखने में तो बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े और कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं, बट है नहीं। हम आराम आराम से एक एक स्ट्रक्चर को अभी बनाएंगे। आपको क्या बात याद रखनी है इसके बाद, देखो यहाँ पे यही है एल, अ, आपका C one and C four glycosidic linkage है, क्योंकि अमाइलोस में सारी चेन्स क्या है, लीनियर है, और उनको आपस में जोड़ने के लिए C one and C four glycosidic linkage है। On the other hand amylose में लीनियर चेन्स भी है और आपकी ब्रांचिंग भी है। तो जो तो लीनियर चेन्स आपके अल्फा डी ग्लूकोज आपस में लीनियरली जुड़े होंगे, वो किससे जुड़े होंगे, आपके C one and C four glycosidic linkage से जुड़े होंगे। जो आपकी ब्रांचिंग कर रहे होंगे, जो ब्रांचिंग में अल्फा डी ग्लूकोज यूज हो गए, वो आपस में किस तरह से ब्रांच कर रहे होंगे, with the help of C one and C six glycosidic linkage. और यहाँ पे there will be alpha links, और ये जो सारे ये सी वन एंड आपकी जो भी ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है, चाहे यहाँ है चाहे यहाँ है चाहे यहाँ है, उनको सभी को अल्फा लिंक्स कहा जाता है। अल्फा लिंक्स क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि आपके अल्फा डी ग्लूकोज ही सारी जगह यूज़ हो रहे हैं। तो एक ग्लूकोज एंड दूसरे ग्लूकोज में अगर लिंकेज है तो उसको अल्फा लिंकेज बोला गया है, क्योंकि जो भी ग्लूकोज यूज़ हो रहे हैं वो अल्फा वाले यूज़ हो रहे हैं। तो यहाँ पर भी glycosidic linkage is also called alpha links, इसमें भी अल्फा लिंक्स ही कहेंगे। तो चलो अब बनाते हैं अमाइलोस का स्ट्रक्चर एंड उसके बाद Amylopectin का structure. Now see your amylose structure looks like this. अब ये बेशक आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा बट है बहुत ईजी। तो अमाइलोस का देखो स्ट्रक्चर हम बनाने लगे हैं, किस तरह से बनता है अमाइलोस का। यहाँ पर अमाइलोस अगर आपको बनाना है, आपको पता है अमाइलोस क्या होता है, अमाइलोस वैसे स्टार्च होता है, तो इसमें परेशान मत होना। अमाइलोस के जो बेसिक यूनिट्स होते हैं वो कौन से होते हैं, अल्फा डी ग्लूकोज। इनफैक्ट आपका जो सारा का सारा आपका, अ, स्टार्च है उसमें क्या होता है, अल्फा डी ग्लूकोज ही आपके यूज़ होते हैं, सिर्फ ग्लाइकोसिडिक लिंकेज आपकी चेंज हो जाती है। तो आपको अल्फा डी ग्लूकोज के यूनिट्स बनाने हैं और आपको अमाइलोस पता है, अमाइलोस में क्या होती है, लीनियर चेन होती है, लीनियर चेन्स होती है विदाउट एनी ब्रांचिंग। तो हम वही बनाने लगे हैं। तो सबसे पहले हमने बना दिए यहाँ पर एक अल्फा डी ग्लूकोज। तो अगर अल्फा की बात करें तो अल्फा क्या हो जाता है, यहाँ पे एच ओ एच हो जाता है, यहाँ पे एच ओ एच, वही चीज़ बनाओ अल्फा डी ग्लूकोज यहाँ थर्ड पोजीशन पे चेंज हो जाएगा एंड बाकी एच एंड ओ एच रहेगा एंड यहाँ पर आपका हाइड्रोजन एंड यहाँ पर C H two O H रहेगा।
ये आपका बन गया एक अल्फा डी ग्लूकोज का यूनिट। उसी तरह से बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये पॉलीसेकेराइड है, यहाँ से बहुत ज़्यादा आपके बहुत, अ, एक दो नहीं बल्कि पचास साठ या फिर सौ भी हो सकते हैं कि अल्फा डी ग्लूकोज आपस में ज्वाइन कर रहे होंगे। तो सपोज मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर दूसरा ले लिया अल्फा डी ग्लूकोज ही, तो यहाँ पे अल्फा डी ग्लूकोज लिया तो यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर H बन गया, यहाँ पर OH आ गया, H O H, और थर्ड पोजीशन पे O H H आता है, और यहाँ पर क्या आ गया आपका H O H and यहाँ पर आपका H and C H two O H आ गया, राइट। फिर वैसे ही बना दिए, चाहे तो आप जितने मर्जी बना दो पर एटलीस्ट आप तीन ज़रूर बनाना। फिर यहाँ पर आपने एच ओ एच और यहाँ पर आपने एच ओ एच लगा दिया, ओके। थर्ड पोजीशन पे always O H and H रहता है, यहाँ पर आपका H and O H fourth position पे, अगेन यहाँ पर hydrogen and C H two O H. वैसे तो आप बहुत सारे ये हो गए, बट बेटर है कि आप तीन ही बनाओ यहाँ पर। एक्चुअल में क्या होगा, आपको बोला गया है कि जो अमाइलोज होता है उसमें जो लिंक्स होते हैं आपके, यानी कि जो ज्वाइन करेगा आपके अल्फा डी ग्लूकोज, वो आपस में C one and C four glycosidic linkage बनाएंगे। तो आप यहाँ पर देखो, अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो this is your first and यहाँ पे one two three and four, this is your fourth. तो that means C one and C four में आपस में वाटर का रिमूव करेंगे, ओ एच यहाँ से निकाल दो और यहाँ से ऑक्सीजन निकाल दो, जो बचा है आपका वो क्या हो जाएगा, वो आपस में ऑक्सीजन से लिंक हो जाएगा। अभी मैं दिखाऊंगी फाइनल इसका। और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ओ एच आप यहाँ से हटा दोगे, यहाँ से हाइड्रोजन निकाल दोगे और यहाँ पे ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बन जाएगी। ऐसा करते करते ये ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बन जाएगी और जिन्हें कि C one C four glycosidic linkage कहा जाता है, C one and C four glycosidic linkage कहा जाता है। और सिंपली इसे क्या कहा जाता है, अल्फा लिंक्स कहा जाता है। ओके, अल्फा इसमें लिंक्स कहा जाता है क्योंकि दो अल्फा अल्फा के ही बीच में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है, इसीलिए इन्हें अल्फा लिंक्स कहा जाता है। अब आपको देखो क्या करना है, क्योंकि ये यहीं पर नहीं रुकेंगे तो आपको यहाँ स्टॉप नहीं करना है, यहाँ पर हाइड्रोजन को हटा के आपको क्या करना है, यहाँ से बॉन्ड लगा के इस तरह से टू बी कॉन्टिन्यूड वाला साइन बनाना है। यहाँ से भी आपको हाइड्रोजन हटा के यहाँ से टू बी कॉन्टिन्यूड बनाना है, क्योंकि ये जो आपकी चेन्स है ये आपकी चलती ही रहेगी। नाउ यू कैन सी कि अमाइलोज का बिल्कुल आपको इस तरह से स्ट्रक्चर मिलेगा। जो हमने यहाँ पे वाटर का लॉस करवाया था उसकी वजह से ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बन रही थी, वही लिंकेज इन्होंने यहाँ पर दिखाई है। जैसे कि एक अल्फा डी ग्लूकोज है, ये क्या है आपका एक अल्फा डी ग्लूकोज, ये भी आपका क्या है अल्फा डी ग्लूकोज है, अल्फा डी ग्लूकोज, और ये भी आपका क्या हो जाएगा अल्फा डी ग्लूकोज। मतलब ऐसे ऐसे आपके बहुत सारे अल्फा डी ग्लूकोज हो गए। तो इन्होंने क्या करा, यहाँ पर कार्बन वन एंड कार्बन फोर पे यहाँ पे एक लिंकेज बन, बन गई है जिसे C one C four glycosidic linkage कहा जाता है, या फिर सिंपली इसे अल्फा लिंक्स कहा जाता है क्योंकि ये alpha and alpha D glucose के बीच में बना हुआ लिंक है। तो यहाँ पर इसके, अ, four, अ, one, carbon one and carbon four के बीच में भी यही बात हो जाएगी, अल्फा लिंक बन जाएगा। और यहाँ से हमने क्या किया, इसे स्टॉप नहीं करना है, वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज ये क्या है, पॉलीसेक्राइड्स है, मैनी मैनी इसमें अल्फा डी ग्लूकोज इन्वॉल्व हो रहे होगे और लीनियर चेन बना रहे होगे, तो आपको ये टू बी कॉन्टिन्यूट करके इस तरह से बताना है। This is your amylose. अब बात करते हैं Amylopectin की। सो Amylopectin, Amylopectin का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा देखो, अब इसमें दो चीज़ आती है। Amylopectin में आपकी एक लीनियर चेन्स भी आएगी अल्फा डी ग्लूकोज की और ब्रांचिंग भी आएगी फॉर श्योर। तो उसके लिए आपको क्या देखना था कि लीनियर में जो आपकी ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होगी वो C one and C four के बीच में होगी, एंड जो ब्रांचिंग होगी वो आपकी C one and C six के बीच में होगी। अब देखते हैं वो कैसे। फर्स्टली आपको क्या करना है, अमाइलोज में एक्चुअली क्या होता है, जो अमाइलोज, Amylopectin में क्या होगा, जो अमाइलोज का आपने स्ट्रक्चर बनाया है पहले तो आप वही बनाओगे, चाहे तो तीन नहीं बनाना तो एटलीस्ट आप दो बना दो। तो डायरेक्टली आप, आपको अमाइलोज का अभी तक स्ट्रक्चर याद हो गया होगा और यहाँ पे आपको लिंकेज भी पता है कि वन एंड फोर के बीच में लिंकेज होती है, वही लिंकेज आपकी इसमें भी यूज़ होगी। तो आपने इस तरह से यहाँ पर बना दिया और यहाँ पर क्या है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन है और यहाँ पे वही चीज़ें हैं जो ऑलरेडी होती है। यहाँ पर ओ एच एच है और यहाँ पे हाइड्रोजन आपने किया है ऑक्सीजन से, बट यहाँ पर टू बी कॉन्टिन्यूट किया है क्योंकि चलती ही रहेगी। और यहाँ पर भी क्या चीज़ें हैं, यहाँ पर एच है, अभी यहाँ पे रुक जाओ, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ओ एच, अभी यहाँ पर एच एंड ओ एच, यहाँ पर आपका ओ एच एंड एच हो जाएगा। नाउ यहाँ पर तो आपको पता है अमाइलोज में भी क्या होगी, लीनियर पहले चेन होगी अल्फा डी ग्लूकोज की, जिसमें C one and C four glycosidic linkage होगी, जिसे कि अल्फा लिंक भी कहा जाता है। C one and C four में जो लीनियरली चलती रहेगी चेन्स वो C one and C four से आपस में जुड़ी होगी। ओके, बट, अ, अगर बात आपकी ब्रांचिंग की आती है तो ब्रांचिंग में आपका अल्फा डी ग्लूकोज का एक का सी वन यूज़ होगा, दूसरे का आपका सी सिक्स यूज़ होगा। तो अब वो देखते हैं कैसे। यहाँ पे एक अल्फा डी ग्लूकोज ये वाला है हमारा, तो सपोज हमने यहाँ पे वन ले लिया। ओके, अब हम क्या करने लगे हैं, यहाँ पे हमने एक और, अ, डी ग्लूकोज बनाना है, तो यहाँ पे डी ग्लूकोज बनाएँगे इस तरह से, नीचे को डी ग्लूकोज हमने बना दी। ये, ये चीज़ें क्या क्या रहती है एज इट इज़ आएगी, बट यहाँ पे आपको पता है यहाँ पर सिक्स फिफ्थ पोजीशन में यहाँ पे C H two O H होता है, right, this is your six position. और वैसे ही यहाँ से वो चलती रहेगी चेन्स जैसी है ग्लाइकोसिडिक आपकी नॉर्मल है वो चलती रहेगी आपकी चेन्स। तो आपने इस तरह से, इस तरह से यहाँ पर बना देना है। ओके, इस तरह से बना दोगे आप। ओके, नाउ यहाँ पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन बिल्कुल वैसी बाकी चेन्स आपकी चलती रहेगी। यहाँ पे हाइड्रोजन हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा, जैसी है आपकी चेन्स, ओ एच एंड एच इस तरह से हो जाएगा और चलती ही रहेगी, यहाँ पर चलती ही रहेगी ये चेन्स।
यहाँ पर आपका क्या है C H two O H and H है। बट हमारा क्या है, ये तो लीनियर चेन है, ये भी एक अलग चेन है, तो इस चेन और इस चेन को आपस में मिलाया कैसे जाए, यानी कि उनकी ब्रांचिंग कैसे करी जाए, वो बोल रहे हैं C one and C six से। एक अल्फा डी ग्लूकोज का आप सी वन ले लो, तो हमने ले लिया सी वन, एंड दूसरे का आप सी सिक्स ले लो, तो हमने नीचे वाले का सी सिक्स ले लिया। अब क्या करना है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज में आपका वाटर का रिमूवल होता है। सपोज यहाँ से ओ एच चला गया, यहाँ से हाइड्रोजन चला गया और लॉस ऑफ वाटर हो गया, तो जितना यहाँ पर बचा है that means ये ऑक्सीजन, तो यहाँ पर ये क्या कर देगा, यहाँ पर ये इनके बीच में लिंक बना देगा, जिसे कि C one and C six glycosidic linkage कहा जाएगा, और उसे भी आप अल्फा लिंक कह सकते हो, because ये भी अल्फा है, ये भी अल्फा है, तो अल्फा लिंक आ गया। दोबारा से मैं बता देती हूँ, यहाँ पर क्या होगा, सपोज Amylopectin में ब्रांचिंग भी होती है, पहले आप लीनियर चेन्स बनाओगे जैसे कि आप अमाइलोज में बनाते हो C one and C four alpha links करके, और नीचे भी आपने दूसरी चीज़ बना दी, दूसरी चेन बना दी। अब इस चेन और दूसरी चेन को अगर आपको मिलाना है तो आपको सी वन और सी सिक्स ग्लाइकोसिडिक लिंकेज करनी पड़ेगी। सी वन आपका ये हो गया, सी सिक्स आपने ये ले लिया। तो देखो इसको बनाने के लिए क्या करना है, पहले तो आप ये बना दोगे, कार्बन वन के ही नीचे आपको इस तरह से स्ट्रक्चर बनाना है कि बिल्कुल नीचे आपका ये C H two O H आना चाहिए पेपर में, क्योंकि फिर रब करने को नहीं होता है। तो आप क्या करोगे, कार्बन वन जो ऊपर वाला इसके नीचे ही ऐसा स्ट्रक्चर बनाओ so that C H two O H यानी कि जो कार्बन सिक्स है लास्ट वाला वो इसी के अलाइनमेंट में आपके पास आए। तो आप डायरेक्ट क्या करोगे, यहाँ तो मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ कि ये ओ एच गया, ये यहाँ से हाइड्रोजन गया, समझाने को बता रही हूँ कि लिंक्स कैसे बने, बट आपको पेपर में डायरेक्टली ये ओवरऑल जो फाइनल स्ट्रक्चर होगा विद द ग्लाइकोसिडिक लिंकेज वही बना के लिखना है। तो इस वजह से ये होता है Amylopectin, जो कि हाईली क्या होता है, ब्रांच स्ट्रक्चर होता है। इसमें जो आपका स्टार्च होता है वो अबाउट 80 टू 85% रहता है। तो यहाँ पर आप देख लो ध्यान से, ये है आपका फाइनल स्ट्रक्चर Amylopectin का। देखो वैसे तो कितना, अ, टफ लग रहा था पहले, बट है बहुत इजी। इसमें भी क्या होती है आपको अल्फा डी ग्लूकोज, ये सारी आपकी क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज है। आपकी अल्फा डी ग्लूकोज की क्या होगी, यहाँ पर लिंकेजेस होंगे अल्फा डी ग्लूकोज। पहले वो क्या हो जाएगा, पहले वो लीनियर में जाएगा, तो हम यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि इसमें लीनियर जो होगा, लीनियर अल्फा डी ग्लूकोज वो कैसे बाइंड करेंगे आपके carbon one and carbon four glycosidic से, और जो ब्रांच्ड आपके होंगे, ब्रांच्ड अल्फा डी ग्लूकोज जो होंगे वो आपस में कैसे बाइंड करेंगे, वो आपस में C one and C six glycosidic linkage बनाएंगे। तो वैसे ही आपने करा, पहले आपने जो लीनियर बना रहे हो like the amylose, amylose basically ऐसे ही था, उन्होंने क्या करा, C one and C four में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बनाते। This is your C one and C four glycosidic linkage और अल्फा लिंक भी कहा जाता है इसे। और यहाँ पर क्या हुआ कि आपने जब ये ब्रांचिंग करनी है तो आपने सी वन ले लिया और सी सिक्स आपको चाहिए, तो देखो किस तरह से आपने करा, C H two O H यहाँ पर था, बट यहाँ पर देखो सी वन था तो आप डायरेक्टली पहले सी सिक्स वाला ये बनाओगे, C H two O H था उसका ऑक्सीजन यहाँ पे चला गया, तो डायरेक्टली आपको लर्न करना है, पीछे का जो भी बैकग्राउंड का लॉजिक था वो मैंने बता दिया। यहाँ पर आपका जब ये C one and C six से आपका यहाँ पे लिंक हो जाएगा तो आपको यहाँ पे C one and C six जो है लिंक भी कह सकते हैं इसे। तो यहाँ पर जो ये तो आपका बन गया, उसके बाद वही आपकी जो लीनियर चेन होगी वो इधर और इधर को प्रोग्रेस कर रही होगी विद किससे, C one and C four linkage से, आपस में ये C one and C four linkage आपस में बनाती ही चलेगी। नाउ इसी तरह ये कंटिन्यू आप कर सकते हो, तो चाहो तो इतना भी बना सकते हो, यहाँ से यहाँ बना सकते हो, यहाँ पे अगर ये वाला स्ट्रक्चर नहीं बनाना तो आप यहाँ पे टू बी कॉन्टिन्यूड का साइन लगा सकते हो, बट ये ज़रूर बना देना ये वाला। तो इस तरह से यहाँ पे अल्फा लिंक्स जनरेट होते हैं, यहाँ पे ब्रांचिंग आती है Amylopectin में, और ये आपका क्या आ जाएगा C one and C four पे यहाँ पे लिंकेज आ जाएगी जो कि लीनियर में यूज़ होती है। Thank you so much.